आलू मटर की ऐसी सब्ज़ी आपने शायद ही पहले कभी बनाई होगी। एक बार इस तरीके से ज़रूर बनाकर देखिएगा, सच में आप इसके फ़ैन हो जाएंगे और आपके घर में इसी तरह की रेसिपी की बार बार आलू मटर की डिमांड होने लगेगी, इतना ज़्यादा टेस्टी बनती है। और आप देख ही सकते हैं इसका लुक कितना ज़बरदस्त का है। तो सबसे पहले एक पैन लेंगे, पैन या छोटा बर्तन कढ़ाई लेंगे, उसमें दो चम्मच तेल गरम करेंगे और इसी में डाल देंगे। मैं यहाँ पर दो बड़े साइज़ के आलू इस तरह से बड़े बड़े चॉप्स करके इसे फ्राई कर लेना है जब तक ये थोड़ा सा ब्राउन कलर ना हो जाए, कुछ इस तरह से। हमें मीडियम टू लो फ्लेम पर ही इसे फ्राई करना है ताकि ये जले भी नहीं और बढ़िया से ये फ्राई भी हो जाएं। तो अब इसमें हम डालेंगे एक भर के कटोरी यहाँ पर फ्रेश मटर के दाने मैं ले ली हूँ, ये बड़े साइज़ वाले हैं यानी फुल। अब इसे भी हमें डाल करके तब तक के भूनना है जब तक कि आलू और मटर दोनों ही खूब बढ़िया से भून नहीं जाते हैं और आधा फिफ्टी परसेंट तक पक नहीं जाते हैं। तो अब ये रख देते हैं हम इसे भूनने के लिए गैस पर एक साइड में लो फ्लेम पर बीच-बीच में चलाते रहेंगे। अब एक तड़का तैयार करेंगे। कढ़ाई में डालेंगे दो बड़े चम्मच तेल और इसी के साथ आधा चम्मच ज़ीरा और दो एक तेज़पत्ता बीच में से तोड़ करके। अब इसी में चार हरी मिर्चियों को बीच में से कट करके इसे भी डाल करके फ्राई करेंगे और इसी में दो बड़े साइज़ के यहाँ पर प्याज को बारीक बारीक कट कर लिया है मैंने और इसे हमने तब तक के भूनना है जब तक कि ये गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। बीच बीच में हमें मटर और आलू को जो हमने मीडियम फ्लेम पर रखा है, लो फ्लेम पर, उसे बीच बीच में से चलाते रहना है ताकि वो जले नहीं या एक तरफ से ज़्यादा लाल नहीं हो जाए। जब ये हमारा कांदा इस तरह से गोल्डन ब्राउन हो जाए तब इसमें हम कुछ बेसिक से मसाले डालेंगे, जैसे एक चम्मच लाल मिर्च, आधा चम्मच हल्दी, एक चम्मच धनिया पाउडर और एक चम्मच यहाँ पर नमक और आधा चम्मच गरम मसाला। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग भी रख सकते हैं। इसी के साथ मैं यहाँ पर दो मीडियम साइज़ के टमाटरों को इस तरह से बारीक पीस ली हूँ और इसे भी डाल करके और इसी के साथ आधा कप जितना पानी उसी टमाटर वाली कटोरी में डाल करके इसी मसालों में डाल देंगे। अब हमने चलाते हुए मीडियम टू लो फ्लेम पर ही इसे बढ़िया से भून लेना है मसालों को खूब बढ़िया से, कुछ इस तरह से, जब तक कि तेल सरफेस पे ना आने लगे। जब हम मसाला या कोई भी इस तरह की ग्रेवी बनाते हैं तो मसाला जो होता है तब तक कि हमें भूनना चाहिए जब तक कि तेल ऊपर सरफेस पे ना आने लगे। ये देखिए हमारा आलू मटर काफ़ी अच्छे से भुन चुका है दोनों तरफ से और मसाला भी प्रॉपर भुन चुका है। ये देखिए तेल एकदम बढ़िया से बाहर ऊपर सरफेस पे आने लगे। तो अब हमने इसी में डाल देना है जो हमने आलू मटर को भून करके रखा है उसे भी इसमें डालेंगे और बस इसे भी खूब बढ़िया से मिला लेना है। ये देखिए टमाटर और बाकी सभी मसाले एकदम प्रॉपर हो चुके हैं और इसका कलर भी बहुत ही ज़बरदस्त का आ रहा है। तो अब इसमें हमने पानी डालना है। आपको जितनी ग्रेवी चाहिए उतना आपको पानी डालना है। ये देखिए मिला चुके हैं। अब इसमें एक मुट्ठी भर के धनिया और एक गिलास पानी मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ। आपको जितना ग्रेवी चाहिए उतना आप डाल सकते हैं। मैं यहाँ पर एक बार चेक कर लूँगी चलाते हुए। ये देखिए मुझे परफेक्ट इतना ग्रेवी रेडी होने के बाद से चाहिए। तो अभी हमारा जो आलू है वो भी थोड़ा कच्चा है और मटर को भी थोड़ा सॉफ्ट होने के लिए हमें आधा ग्लास पानी और डालना होगा। और बस इसे ढक करके हमें मीडियम टू लो फ्लेम पर तीन से चार मिनट तक के पकने देना है। और जब हम तीन से चार मिनट के बाद हमारा ग्रेवी चेक करेंगे, हमारी आलू मटर की सब्ज़ी बनकर तैयार हो जाएगी। बहुत ही लाजवाब की और बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार की बनी है। तो आप भी इस तरीके से ज़रूर बना करके देखें। ये देखिए कितना बढ़िया सा टेस्टी सा बन करके हमारा ये आलू मटर की रेसिपी बनकर तैयार हो गई है। तो क्या आपने भी इस तरीके से पहले कभी बनाया है? तो आप प्लीज़ ज़रूर कमेंट में बताएँ। और thank you for watching, like the video, subscribe my channel. गर्मा गर्म इसे सर्व करें आप रोटी के साथ या फिर गर्मा गर्म पराठे, चपाती या फिर गर्मा गर्म चावल के साथ सर्व करें। बहुत ही मज़ेदार की लगती है। तो आप भी एक तरह इस बार ज़रूर एक बार इस तरीके से बनाकर देखें। Thank you.